हेलो फैंग्स वेलकम बाक जैसा कि आप कही लोग जानते हैं यहां बात करते हैं जब कि यहां मेरे वीडियो की बात करने वाला हूँ वो चीज की बात करने माला हूँ जिसकी बात अगर आप fitness field में है या आप exercise करते किसी भी तरह की तो सबसे ज्यादा बात होती है इस topic पे और वो topic है protein देखिए लोगों के दिमाग में एक डलत information है कि protein जो है सिर्फ आपको non-vegetarian लोग है सिर्फ वही लोग body बना सकते हैं तो सबसे पहली चीज यह बता दू कि मैं खुद भी मैं आज आपको 5 vegetarian चीजे बताने वाला हूँ जिसमें आपको बहुत अच्छी मातरा में और सही तरीके से protein मिलता है और आप अपनी body की growth कर सकते हैं तो start करता हूँ सबसे पहली चीज है दूद दूद एक complete food कहा जाता है क्यों क्योंकि दूद में सिर्फ protein ही नहीं होता इसके साथ-साथ calcium और potassium भी होता है जो आपके body के लिए और overall health development में बहुत मदद करता है दूद में अगर आप एक लीटर दूद में देखे तो करीबन 40% उसमें protein की मातरा होती है जो एक अच्छी मातरा है तो हर exercise करने वाले को दिन में 300 ml से 500 ml दूद जरूर पीना चाहिए दूद क के उपर बता दूद कि अगर आप पतले रहना चाहते हैं तो गाय का दूद पीजे और अगर आपको पहलवान बनना है तो आप भैस का दूद पी सकते हैं दूसरी चीज़ पनीर अगर आप 100 ग्राम पनीर खाते हैं तो इसमें 18-20 ग्राम protein मिलता है थोड़ा fat भी होता है इस खाते समय ध्यान रखें कि आप इसे daytime में खाये रात में avoid कीजिए तीसरी चीज़ की बात करता हूँ तो दही दही में करीबन 11-13 ग्राम protein होता है 100 ml पे 100 ग्राम पे तो ये भी एक अच्छा source है और आपके इसके साथ साथ दही का एक और काम है ये आपके guts को आपके digestive system में ऐस enzymes provide करता है जो आपके digestive system को strong करते हैं चौथे चीज़ की बात करता हूँ सबसे अच्छा protein का source है डाल और sprouts जो है इसमें करीबन 25-30 ग्राम protein होता है मैं हर 100 ग्राम की बात करूँ दूसरी चीज़ दालों को कभी भी अकेले मत खाईगे क्योंकि इससे पहले वाले वीडियो में जैसे मैं बता चुका हूँ कि amino acids जो है वह amino acids से मिलकर protein बनता है तो इसमें कुछ ऐसे amino acids होते हैं जो होते हैं और कुछ unavailable होते हैं तो इसलिए जो हमारे पूर्वस थे या हमारे ancestors थे वह पहले से इसको चावल के साथ या रोटी के साथ खाते थे क्योंकि जो amino acids दाल में नही आप दाल खाते हैं या चावल के साथ में चावल को add-on करने की या दाल के साथ में आप रोटी को रखी हमेशा थोड़े से काप्स को पाचवी चीज बोनस पे बने रहीएगा दोस्तों पाचवी चीज चना जो काबुली चना है देशी चना है उसको आप भिगा के रख कीजिए और दूसरे दिन उस पानी के साथ में उसको खाई देखिए प्रोटीन सिर्फ बॉडी बिल्डर्स को जरूरत नहीं होती प्रोटीन आपके सेल टीशू और हमेशा में जिसकी बात करता हूँ अईरोवेदा में 22,000 नाडियों को अच्छे से working के लिए जरूरी होता ह पर यह energy का source नहीं होता है तो चने में जो है करीब अच्छा प्रोटीन होता है तो यह अच्छा source है जो चीज़े मैं आपको बता रहा हूँ पूरा वीडियो क्यों देखने के लिए बोलता हूँ क्योंकि आधा दूरा ग्यान खतरनाक होता है लोगों को लगता है दिमाग मे जैसा मैंने पहले भी बताया कि अनॉन्वेज में सिर्फ प्रोटीन होता है, नहीं अब चने को जब आप सुबब खारे तो रोज आपको सेम जो चीज है या सेम फूड आइटम से प्रोटीन नहीं कलेक्ट करना है ये हर चीज से आपको थोड़ा थोड़ा लेना है तो किसी दिन आपने प्रोटीन घाया तो रोज आपको सिर्फ पनीर से प्रोटीन नहीं लेना है आपको आपने हफते में दो दिन पनीर का प्रोटीन लिया अगर हफते में दो दिन आपने चला घाया अब आता हूँ सबसे important और सबसे bonus वाली div पे soya chunk soya chunk जो है इसमें आपको believe नहीं होगा कि 100 gram soya chunk में 51 gram protein होता है 51 gram protein और मैंने क्यों कहा था धाई रूपय में 25 gram क्योंकि soya chunk का market value आज की तारीख में 1 kg का लगभग 50 से 60 रूपय किलो है तो अगर आपको 25 gram protein चाहिए तो आपको 50 gram soya chunk लेना पड़ेगा और इसको आप हर दूसरे तीसरे दिन repeat कर सकते हैं तो इससे होगा क्या कि आपके protein की बड़ी मात्रा पूरी हो जाएगी इसके besides आप बोलेंगे कि मैंने protein supplement की बात नहीं करी देखिए मैंने यहां वो तरीके बताया थे जो आप घर में follow कर सकते इसके बाद वाले वीडियो में मैं आपको protein supplement के बारे में बताने वाला हूँ और उसमें protein supplement में जो protein आता है वो कितने तरह के आते हैं protein किसको लेना चाहिए और इसको लेने का सही वक्त क्या है तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया इतना हाथ जोड के मैं आपसे हर बार request करता हूँ तो प्लीज subscribe कर लीजे और पडोस में घंटे के आइकन को और भी दबा दीजे थोड़ा मेरी आदत है आदत से परेशान हूँ है अपनी body दिखाने के तो इसको दबा दीजे ताकि आपको मेरे वीडियो का link बिल सके और हमेशा आपकी तरह मेरे वीडियो को आकर देखने का आपका एक बार फिर से तही दिल से धन्यवाद थैंक यू